गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के daily current affairs की सीरीज में स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं। आज के इस सेशन में हम 22 जून के सभी current affairs को डिटेल में समझेंगे, एक एक फैक्ट को डिस्कस करेंगे, इसलिए सेशन में एंड तक बने रहिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन है, बहुत ही मजा आएगा आपको। और जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे वो सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो में एंड तक बने रहिए, पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। पीडीएफ चाहिए तो आप Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ अवेलेबल है। रोज आपके लिए daily current affairs की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, तो आप रोज कलेक्ट कर लीजिए शाम को 6 बजे। काफी स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि सर पीडीएफ कहाँ मिलेगी, इसलिए मैं आपको बार-बार अपडेट कर देता हूं। चलिए शुरू करें। 22 जून के current affairs पर चलने से पहले क्वेश्चन ऑफ द डे देखिए, आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? सेकेंड, होन्शू द्वीप कहां स्थित है या फिर किस देश का द्वीप है? देश का पहला कन्या सैनिक स्कूल किस राज्य में खोला गया? तीनों ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कमेंट कीजिएगा। मिड वीडियो में और क्वेश्चन एड ऑन होंगे, उनको भी ध्यान से सुनिए और सबको एक साथ कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। तब तक हम चलते हैं आज के current affairs के पहले क्वेश्चन पर। शुरू करें। आठवीं लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर किसे नियुक्त किया गया? देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है प्रोटेम स्पीकर होते क्या हैं पहले ये समझो। देखिए जब भी नई लोकसभा आती है तो पहली बैठक में कोई स्पीकर नहीं होता। पहली बैठक के ठीक पहले पुराने स्पीकर का पद खत्म होता है। अब पहली बैठक में जो भी सीनियर एमपी होता है लोकसभा में, उसको प्रेसिडेंट प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त करते हैं। एक ही दिन रहेंगे ये, अस्थायी अध्यक्ष समझ लो आप। पहली बैठक में करवाने क्या वाले हैं, जितने भी मेंबर ऑफ लोकसभा हैं उनको शपथ दिलवाएंगे और उनके बीच में से लोकसभा अध्यक्ष का इलेक्शन कंडक्ट कराएंगे। यह काम किसका है? प्रोटेम स्पीकर का। पहली बैठक में नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं और सीनियरिटी के आधार पर नियुक्ति की जाती है। तो हाल ही में आठवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किए गए भर्तृहरि महताब, आंसर सी हो जाएगा। भारत के ओडिशा राज्य से आते हैं, ओडिशा से बीजेपी के लोकसभा एमपी हैं, लोकसभा के सदस्य हैं भर्तृहरि महताब, जिन्हें लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर के रूप में भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा नियुक्त किया गया। ठीक है, समझ में आ गया। अस्थायी अध्यक्ष हैं ये पहली बैठक के लिए, नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 95 के सब क्लॉज 1 में यह लिखा गया है कि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी।
काम मैं आपको बता ही चुका हूं कि इनके काम क्या है, ठीक है। सारे सदस्यों को पहली बैठक में शपथ दिलवा देना और नए स्पीकर के चुनाव की प्रक्रिया को संचालित करना प्रोटेम स्पीकर का काम होता है। तो 8वीं लोकसभा अभी शुरू हुई है, नई लोकसभा, इसमें प्रोटेम स्पीकर कौन चुने गए? तो यह है भर्तृहरि महताब, ओडिशा से बीजेपी के लोकसभा सांसद, ठीक है। तो अब अगर प्रोटेम स्पीकर से कॉन्स्टिट्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी क्वेश्चन आ जाए तो कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत ही इजीली मैंने आपको समझा दिया। आगे बढ़ने से पहले आज का ऑफर ऑफ द डे देख लें। तो आप सभी के लिए मैथ्स और रीजनिंग का कंपाइलेशन पैकेज अवेलेबल है, रिकॉर्डेड बैच है, जहां पर देखिए आपको अर्थमेटिक, एडवांस और साथ ही साथ रीजनिंग का भी कोर्स इस सिंगल पैकेज में अवेलेबल है। काफी नॉमिनल चार्जेस हैं, सभी के आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी और साथ ही साथ मॉक टेस्ट भी आपको आपके कोर्स में ही अवेलेबल हो जाएगा। देखिए पैकेज में इतने नॉमिनल चार्जेस काफी कम आते हैं, इतने नॉमिनल प्राइस काफी कम आते हैं, तो बिना देर किए आप इसे परचेस कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां पर क्लिक कीजिए और डायरेक्ट आप इसे अवेल कर सकते हैं। बायलिंगुअल है तो और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। आप किसी भी मीडियम में तैयारी कर रहे हैं, हिंदी या English, बायलिंगुअल आपको ये सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। लिंक पर क्लिक कीजिए, आप डायरेक्ट अवेल कर सकते हैं। और अगर कोई भी डाउट आता है आपको तो आप नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, उस पर कॉल कीजिए, आपकी क्वेरी वहां पर सॉल्व हो जाएगी। ओके, सेकंड क्वेश्चन पर आए। सेकंड क्वेश्चन, कैबिनेट द्वारा वधावन बंदरगाह परियोजना को मंजूरी दी गई। वधावन बंदरगाह परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो देखिए वधावन बंदरगाह या पोर्ट की बात करें तो इस प्रोजेक्ट को हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने मंजूरी दी है। यह स्थित है भारत के महाराष्ट्र राज्य में। अगर आप यहां पर इमेज देखेंगे तो यह है महाराष्ट्र और यहां पर है वधावन पोर्ट। हाल ही में सेंट्रल कैबिनेट ने महाराष्ट्र के वधावन पोर्ट के निर्माण की हाल ही में जो परियोजना है, प्रोजेक्ट है, उसको मंजूरी दी है। ठीक है, और ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो पोर्ट है, ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट के तहत बनाया जाएगा। अब आपके दिमाग में आएगा कि ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट क्या, तो देखिए ऐसा निर्माण जो कि पूरी तरीके से नया स्ट्रक्चर है, मतलब ना तो पहले कोई पुराना निर्माण था जिसको तोड़ा जाएगा, ध्वस्त किया जाएगा और उसके बाद नया पोर्ट बनाया जा रहा है, नहीं, पूरी तरीके से नए सिरे से इसका निर्माण किया जाएगा, इस बंदरगाह को बनाया जाएगा। यह है ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट। तो इसी के तहत वधावन पोर्ट का भी निर्माण किया जाने वाला है महाराष्ट्र में। वधावन पोर्ट प्रोजेक्ट लिमिटेड इसका निर्माण करेगी। इसमें देखिए टोटल 76,200 करोड़ रुपए की लागत आएगी।
आसपास की भूमि को अधिग्रहित किया जाएगा, बेसिक स्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा, टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा। तो पूरे पोर्ट के निर्माण में जो लागत आना है वो छिहत्तर हजार दो सौ करोड़ रुपए। ठीक है, सेंट्रल कैबिनेट ने हाल ही में वधावन पोर्ट के लिए मंजूरी दी है, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। वैसे देखिए दो तरह के पोर्ट हो सकते हैं, एक मेजर पोर्ट और एक नॉन मेजर, मतलब एक तो बड़े बंदरगाह और एक छोटे बंदरगाह। बड़े बंदरगाह का नियंत्रण करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट, शिपिंग और वाटरवेज जिम्मेदार है। यह मंत्रालय कंट्रोल करता है बड़े पोर्ट को, यहां से इंटरनेशनल परिवहन कंट्रोल किया जाता है। अभी तक भारत में 12 बड़े पोर्ट देखने को मिलते हैं जो कि सक्रिय रूप से काम कर रहे हैं। 12 पोर्ट है बड़े। और छोटे पोर्ट की बात करें, लघु पोर्ट की बात करें तो ये राज्य सरकार इनको कंट्रोल करती है। इसके अलावा जो स्टेट मैरीटाइम बोर्ड है वो कंट्रोल करता है। छोटे-छोटे परिवहन आसपास के जो राज्यों के परिवहन है वो यहां से कंट्रोल किए जाते हैं। और वर्तमान में 200 छोटे बंदरगाह हमें भारत में देखने को मिलते हैं। ठीक है, वधावन पोर्ट से हमारा क्वेश्चन है, तो ये कहां पर है? महाराष्ट्र में। थर्ड क्वेश्चन पर आइए। पद्म भूषण से सम्मानित नर्तक सीवी चंद्रशेखर का निधन हो गया। सीवी चंद्रशेखर का संबंध किस नृत्य से है? तो सीवी चंद्रशेखर की बात करें तो ये भारत के बहुत ही फेमस भरतनाट्यम के नर्तक थे, जिनका हाल ही में लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। देखिए कहां से बिलोंग करते थे, तो सीवी चंद्रशेखर शिमला से बिलोंग करते थे। ठीक है, भरतनाट्यम से संबंधित हैं। अब यह भी बताना पड़ेगा शिमला किस राज्य में आता है, कमेंट कर देना शिमला किस राज्य में आता है। अब इतना सिंपल सी चीज भी बतानी पड़े तो फिर रिलेटेड डांस भरतनाट्यम अवार्डेड भी हैं, काफी सारे अवार्ड भी दिए गए हैं भरतनाट्यम में इनके योगदान के कारण। सबसे इंपॉर्टेंट है पद्म भूषण, इन्हें दिया गया था 2011 में। पद्म भूषण से सम्मानित हैं सीवी चंद्रशेखर, भरतनाट्यम नृत्य के नर्तक है जिनका हाल ही में निधन हो गया। पद्म भूषण तो दिया ही गया है, साथ ही साथ इन्हें संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1993 में दिया गया था और कालिदास सम्मान दिया गया था 2008 में। सीवी चंद्रशेखर हाल ही में इनका निधन हो गया, भरतनाट्यम नृत्य के नर्तक थे। भारतीय सेना का उप प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? तो भारतीय थल सेना का उप प्रमुख डिप्टी चीफ नियुक्त किया गया है lieutenant general N S Raja Subramani को। Answer D. इनके पहले उप प्रमुख के डिप्टी चीफ के पद पर उपेंद्र द्विवेदी थे, लेकिन उपेंद्र द्विवेदी को आपको याद है, लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को कुछ दिन पहले भारतीय थल सेना का चीफ बनाया गया है। तो अब उप प्रमुख या डिप्टी चीफ किसे नियुक्त किया गया? Lieutenant general N S Raja Subramani को। क्लियर।
यह है एनएच, सॉरी एनएच क्या है, एनएस राजा सुब्रमणि, ठीक है ना, भारतीय सेना के उप प्रमुख नियुक्त किए गए, लेफ्टिनेंट जनरल, ठीक है, ओके। इनके पहले जैसे कि अभी मैंने आपको बताया उप प्रमुख कौन थे, उपेंद्र द्विवेदी, लेकिन इन्हें थल सेना का हाल ही में कुछ समय पहले ही प्रमुख नियुक्त किया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल एनएस राजा सुब्रमणि की बात करें तो 1985 में ये गढ़वाल राइफल्स में नियुक्त हुए थे और फिर उसके बाद आगे अलग-अलग पोस्ट पर काम किया है और अब उप प्रमुख बने हैं भारतीय थल सेना के। यहां पर आपको कुछ अलग-अलग सेना प्रमुख के बारे में काफी बार बता भी चुका हूं और यहां पर भी रिपीट कर देता हूं। Chief of defence staff general Anil Chauhan, भारतीय थल सेना अध्यक्ष जनरल उपेंद्र द्विवेदी तीसवें प्रमुख हैं, भारतीय नौसेना अध्यक्ष chief of Indian navy admiral Dinesh Tripathi 26वें प्रमुख हैं और chief of the air staff की बात करें तो air chief marshal V R Chaudhari 27वें चीफ हैं ये वायुसेना के, ठीक है। इनको भी याद रखिएगा, साइड हो जाता हूं, नोट कर लीजिए, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में, कभी ना कभी यहां से क्वेश्चन आ जाता है। अगले क्वेश्चन पर आए, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो पूरे वर्ल्ड में इंटरनेशनल ओलंपिक डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है 23 ऑफ जून को। आंसर हो जाएगा आंसर बी। पूरे वर्ल्ड में ओलंपिक खेलों के प्रति लोगों को जागरूक करना, खिलाड़ियों को, एथलीट को जागरूक करना इंटरनेशनल ओलंपिक डे को मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है। 23 जून को मनाया जाता है। 2024 में लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट 2024 में इंटरनेशनल ओलंपिक डे की थीम है, ठीक है। तो कब मनाया जाता है? 23 जून को। थीम पता चल गई। पहली बार यह डे मनाया गया था 23 जून 1948 में। 23 जून की डेट क्यों है? क्योंकि थोड़ा और पीछे जाएंगे तो 23 जून 1894 में पीरे डी कुबर्टिन ने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना की थी। तो इस डे को याद रखने के लिए 23 जून 1948 में पहली बार इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाया गया और तब से लेकर हर साल 23 जून को यह मनाया जाता है, ठीक है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी आईओसी पूरे वर्ल्ड में ओलंपिक खेलों का संचालन करने वाला अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है। 23 जून 1894 में स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के लुसाने में है और थॉमस बाक वर्तमान में इस संस्था के अध्यक्ष के पद पर हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के। ब्लू प्लेनेट पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो एक अमेरिकी इकोनॉमिस्ट हैं जिनका नाम है रॉबर्ट कॉस्टेंस।
आंसर डी हो जाएगा। हाल ही में इन्हें जापान के द्वारा ब्लू प्लेनेट अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है। जापान द्वारा ब्लू प्लेनेट अवार्ड 2024 जो कि आशाही ग्लास फाउंडेशन जापान का है, इसके द्वारा दिया जाता है। किस क्षेत्र में? तो उन व्यक्ति या संगठनों को दिया जा सकता है जिन्होंने वैज्ञानिक अनुसंधान और उनके अनुप्रयोग द्वारा पर्यावरण समस्याओं का निराकरण किया हो, इन्वायरमेंट के लिए काम किया हो, तो ऐसे किसी भी व्यक्ति को दिया जा सकता है। 2024 में आशाही ग्लास फाउंडेशन जापान के द्वारा ब्लू प्लेनेट अवार्ड 2024 दिया गया है रॉबर्ट कॉस्टेंस को। यहां पर आप इमेज देख सकते हैं। कौन है? अमेरिकी इकोनॉमिस्ट। ये एक बार सीएचएसएल में क्वेश्चन आया हुआ है तो हमने यहां पर इसे कवर कर लिया। अगला क्वेश्चन, हाल ही में पूर्वी घाट पर साफ नदी में पाए जाने वाला गोम्फोनेमाइड डायटम की खोज की गई है। ठीक है, एक और बार नाम पढ़ता हूं, गोम्फोनेमाइड, ठीक है, डायटम जो कि एक एल्गी है, शैवाल है, इसकी खोज की गई है। इसका नाम क्या रखा गया? तो इसका नाम रखा गया है इंडिकोनिमा, जो कि एक शैवाल है। ठीक है ना, पूर्वी घाट जो कि दक्षिण भारत में पूर्वी तटों पर, बंगाल की खाड़ी वाले तटों, कोस्टल एरिया में स्थित है। यहां पर साफ नदी के पानी में खोजा गया है गोल्फोनेमाइड डायटम शैवाल, जिसे इंडिकोनिमा नाम दिया गया। ठीक है ना, यहां पर पता चल गया खोज किसने की है। पुणे में एक अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इनके साइंटिस्टों ने इस एल्गी की खोज की है। काफी जगह देखिए इसका यूज है, मानव अस्तित्व के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है ये प्रजाति। इंडिकोनिमा नाम दिया गया। देखिए ऑक्सीजन उत्पादन में इसका महत्व है, पूरी दुनिया भर में इस्तेमाल होने वाली ऑक्सीजन का लगभग 25% ये उत्पन्न करते हैं। ठीक है, सूक्ष्म शैवालय, ठीक है ना, जो कि हमारे दैनिक जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, डायटम्स। ठीक है, तो ऑक्सीजन उत्पादन में इनका योगदान है। इसके अलावा खाद्य श्रृंखला में इनका योगदान देखने को मिलता है। ठीक है ना, जो समुद्री खाद्य श्रृंखला या पानी की जली खाद्य श्रृंखला बोल लेते हैं, जो जली खाद्य श्रृंखला है उसमें भी इनका योगदान देखने को मिलता है। जल जीवों को भोजन प्रदान करने में मदद करते हैं। पानी की गुणवत्ता को जांचने में, आंकलन करने के लिए एक डायमेंशन के रूप में इस एल्गी का यूज किया जा सकता है, क्योंकि काफी संवेदनशील है। पानी में रासायनिक जो भी तत्व है उसके आधार पर, अलग-अलग तत्वों के आधार पर ये संवेदनशील होते हैं।
अलग अलग जो पानी में तत्व उसके आधार पर अलग अलग रिएक्ट करते हैं, इसलिए पानी की गुणवत्ता जांचने के लिए भी इनका यूज किया जा सकता है। तो ये एल्गी है, एक प्रकार का शैवाल है जिसे नाम दिया गया है इंडिकोनीमा, ठीक है। पूर्वी घाट पर साफ पानी में हाल ही में इस शैवाल की खोज की गई। एक और चीज खोजी गई है, पेट्रोकोस्मिया अरुणाचल लेंस, ठीक है ना, ये अरुणाचल प्रदेश में खोजी गई, इसीलिए इसे नाम दिया गया पेट्रोकोस्मिया अरुणाचल लेस या लेंस, ठीक है ना, एक वृक्ष की प्रजाति है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में खोजी गई, इसलिए इसका नाम थोड़ा सा अरुणाचल प्रदेश से रिलेट करके अरुणाचल लेंस रखा गया है, ठीक है ना। पेट्रोकोस्मिया किसकी प्रजाति है? पौधे की, वृक्ष मतलब पौधे की प्रजाति, ठीक है। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण द्वारा अरुणाचल प्रदेश में इसकी खोज की गई, ठीक है। एक फैक्ट है, इसे याद रखिएगा, हो सकता है कभी पूछी जाए किसी एग्जाम में, तो यहां पर आ, नोट कर लीजिए, काम आएगी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में पहली विकेट हैट्रिक किसके द्वारा ली गई है? तो विकेट हैट्रिक मतलब तीन विकेट एक साथ, जानते होंगे आप, मैच तो देखते ही होंगे। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? अमेरिका और उसके साथ के वेस्ट इंडीज में, है ना, यहां पर इसका आयोजन किया जा रहा है। हाल ही में पहली विकेट हैट्रिक लेने वाले खिलाड़ी बने हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में, यह है पैट कमिंस, ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर, ठीक है ना। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर पैट कमिंस ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में पहली विकेट हैट्रिक ली है। बांग्लादेश के खिलाफ इन्होंने यह हैट्रिक बनाई। वैसे वर्ल्ड कप में, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सबसे पहली हैट्रिक का जो रिकॉर्ड है वो ब्रेटली के नाम है, ये भी ऑस्ट्रेलिया के ही क्रिकेटर है। 2007 में इन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की अपनी पहली हैट्रिक ली थी विकेट की, ठीक है। यूनिसेफ और हेल्थ इफेक्ट्स इंस्टीट्यूट द्वारा जारी की गई आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021 में वायु प्रदूषण में भारत के कितने लोगों की मृत्यु हुई? तो देखिए, यूनिसेफ और एक और प्राइवेट स्वतंत्र ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट, इन्होंने मिलकर एक रिपोर्ट तैयार की है 2021 में वायु प्रदूषण के डेटा के आधार पर, और इन्होंने बताया है कि 2021 में वायु प्रदूषण से भारत में 23 लाख लोगों की मृत्यु हुई। आंसर सी, कितने? 23 लाख, ठीक है ना। 2021 के डेटा के आधार पर आंकड़े जारी किए हैं इन दोनों संस्थाओं ने मिलकर। रिपोर्ट में कुछ चीजों के बारे में बताया गया है, जैसे 2021 में वायु प्रदूषण के कारण पूरे वर्ल्ड में 81 लाख लोगों की मृत्यु हुई है। उनमें से भारत में 23 लाख लोगों की मृत्यु हुई है, ठीक है ना। वैसे ये जो 81 लाख लोग मरे हैं ना, वर्ल्ड में जितनी भी मौतें हुई है उनका 12% है 2021 का, जो कि वायु प्रदूषण के कारण मरे, ठीक है। और इनमें से इंडिया में कितनी मौतें हुई? 23 लाख मौतें। इनमें से भी 5 साल से कम उम्र के 1,69,400 बच्चों की मृत्यु हुई है, ये इस रिपोर्ट में बताया गया है, ठीक है। तो कुछ चीजों को एड्रेस किया गया है। 23 लाख भारत में मौतें हैं। रिपोर्ट यूनिसेफ और अमेरिका की हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट इन्होंने मिलकर सा, साझेदारी के आधार पर रिलीज की 2021 के वायु प्रदूषण के डेटा के आधार पर, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिक्स गेम्स 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो ब्रिक्स गेम्स, ब्रिक्स देशों के मध्य में इन गेम्स का आयोजन किया जाता है, ब्रिक्स देश कंडक्ट कराते हैं। इसका आयोजन 2024 में किया जा रहा है रूस में, आंसर बी, ठीक है। ब्रिक्स के बारे में कल के सेशन में भी मैंने आपको बताया था। तो 12 से लेकर 23 जून 2024 तक ब्रिक्स गेम्स 2024 का आयोजन रूस के कजान में किया जा रहा है, ठीक है। एक अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता है जो कि ब्रिक्स देशों के द्वारा आयोजित की जाती है। कमेंट में बताइएगा कि ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष की गई थी। 5 देशों का एक संगठन था ना, किस वर्ष इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। 4 देश थे शुरुआत में ब्रिक के नाम से जो स्थापना करते हैं। कमेंट में बताना कि ये बताना कि अभी वर्तमान में कितने देश हैं, क्योंकि संख्या भी बड़ी है। वर्तमान में कितने देश हैं और स्थापना कब की गई थी ब्रिक्स की, ये बताइएगा। चलिए लास्ट डे के करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं हम। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2024 में भारत को 63वीं रैंक पर रखा गया है, ठीक है। 21 जून 2024 को विश्व योग दिवस का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो 21 जून 2024 को विश्व योग दिवस मतलब वर्ल्ड योगा डे का 10वां संस्करण आयोजित किया गया। गिद्धों की एशियन किंग प्रजाति के संरक्षण के लिए दुनिया का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहां स्थापित किया गया? महाराजगंज, आंसर सी। कैबिनेट ने national forensic infrastructure enhancement scheme को मंजूरी दी है। इसका नोडल मंत्रालय कौन सा है? तो नोडल मंत्रालय है होम मिनिस्ट्री। हाल ही में कैबिनेट ने कितनी खरीफ क्रॉप्स पर न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किया? तो 14 खरीफ क्रॉप्स पर। 112वां इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहां किया गया? तो आयोजन हुआ है स्विट्जरलैंड में।
चर्चा में रहा लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट किस राज्य में स्थित है? तो लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट देखने को मिलेगा हमको उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। आगे आइए, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की या सॉरी इनॉग्रेशन किया है। पहली बार इसकी स्थापना किसने की थी इतिहास में? तो ये थे कुमार गुप्त, गुप्त वंश के शासक। 5G इंटेलिजेंट विलेज इनिशिएटिव किस मंत्रालय द्वारा पेश किया गया? तो इसे पेश किया गया है भारत के ministry of communication and information technology के द्वारा, संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। लास्ट क्वेश्चन क्या था? किस देश के खिलाड़ी ट्रेंट बोल्ट ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया? तो ये न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया है। ओके, लास्ट डे का रिवीजन हो गया। अब आ जाइए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। देख लें, दुनिया की पहली लकड़ी से बनी सैटेलाइट लिग्नोसेट किस देश ने निर्मित की है? तो जापान ने निर्मित की है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस हर साल 31 मई को मनाया जाता है। और किस संस्था द्वारा प्रवाह पोर्टल लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, तो बिल्कुल सही आंसर आया है हमारा राजकुमार, राजू कुमार है, राजू कुमार रंजन। ठीक है, इनका बिल्कुल सही आया। और काशी नाम से जो आईडी है वो भी बिल्कुल सही आंसर किया है। मिड वीडियो में भी मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, आंसर सही है, जापान 31 मई और आरबीआई। ठीक है, मिड वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि खरीफ फसलों को कब बोया जाता है, तो जून जुलाई में बोई जाती है। ठीक है, तो यहां पर 22 जून के सभी करंट अफेयर को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया, रिवीजन क्लास को समझ लिया। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। ऑफर ऑफ द डे की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। मैथ्स और रीजनिंग का कंपाइलेशन है, पैकेज है आपके लिए, अर्थमेटिक, एडवांस और रीजनिंग। ठीक है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं लिंक पर क्लिक करके। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। कल मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।